Hello everyone, welcome to my YouTube channel Pharma Researcher. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ रेलवेज़ का previous year question paper discuss करूंगा पूरा with complete information and explanation. तो ये 2016 का क्वेश्चन पेपर है और इसमें जो मैंने pharmacy के क्वेश्चन थे वो अलग करके इसमें वो सारे आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है, which drugs cause osteoporosis on long term use. तो जो हमारे G N R H analogues होते हैं उनके long time, long term use करने पर ऑस्टियोपोरोसिस जो कि एक बोन डिसऑर्डर है। अब जो हमारा जी एन आर एच है, जो हमारा जी एन आर एच है वो होता है गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, ठीक है। तो इसमें जो एग्जांपल्स की बात करूं तो इसमें ल्यूप्रोलाइड, गोसेरेलिन, ट्रिप्टोरेलिन, तो ये सारे ड्रग्स जो हैं वो G N R H analogues में आते हैं। Then बात करूं एस्ट्रोजन की, तो एस्ट्रोजन का अगर लॉन्ग टर्म तक यूज़ करेंगे, लॉन्ग टाइम तक एस्ट्रोजन को यूज़ किया जाएगा तो ये मेनली वुमेंस में एंडोमेट्रियल कैंसर कोज कर देता है आफ्टर मेनोपॉज। जो हमारा एंडोमेट्रियल कैंसर होता है वो एक यूट्रस की लाइनिंग पे कैंसर डेवलप होता है, तो उसे हम एंडोमेट्रियल कैंसर करते हैं, कहते हैं। और एस्ट्रोजन के लॉन्ग टर्म यूज़ की वजह से एंडोमेट्रियल कैंसर कॉज होता है। Then बात करूं प्रोजेस्ट्रॉन की, तो प्रोजेस्ट्रॉन जो है अगर उसका लंबे टाइम तक यूज़ किया जाएगा तो वो mainly heart attack, strokes, blood clot जैसे इश्यूज उसमें देखने को हमें मिल सकते हैं। Then बात करूं वॉरफरिन की, वॉरफरिन का अगर लॉन्ग टाइम तक यूज़ किया जाएगा तो उसमें टिश्यू की डेथ हो सकती है, गैंग्रीन जैसी बीमारी हो सकती है या कैल्सीफाइलेक्सिस जैसी डिजीज़ जो हैं वो इसमें हमें देखने को मिलती हैं। Then next question पे हम चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, confirmation of drugs is commonly determined by. तो जो ड्रग्स होते हैं उनकी हम कंफर्मेशन या उसके स्ट्रक्चर को कैसे कंफर्म करते हैं, तो वो एन एम आर की हेल्प से स्ट्रक्चर कंफर्म किया जाता है, जो कि होता है न्यूक्लियर मैग्नेटिक रिजोनेंस। ठीक है, ये स्पेक्ट्रोस्कोपी का एक इंस्ट्रूमेंट होता है एन एम आर। तो इसकी हेल्प से हम प्रोटॉन्स एंड कार्बन स्ट्रक्चर में फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसमें दो चीज़ें आती हैं, proton N M R and carbon N M R. तो जो प्रोटॉन एन एम आर है उसमें हम number of protons means number of hydrogens कितने हैं उस पर्टिकुलर ड्रग में वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं, और उन प्रोटॉन्स का या उन हाइड्रोजन्स उनका नंबर कितना है, लाइक दो हाइड्रोजन्स हैं, तीन हैं या चार हैं, तो उसका हम पता कर सकते हैं। और दूसरा आता है कार्बन एन एम आर, तो उसमें हम number of carbons find out कर सकते हैं कि कितने नंबर ऑफ कार्बन्स उस पर्टिकुलर ड्रग में प्रेजेंट हैं।
द नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है life of red blood corpuscles that is RBC present in human blood is. तो जो ह्यूमन बॉडी में आरबीसीज होते हैं रेड ब्लड सेल्स, उनकी लाइफ स्पैन या लाइफ साइकिल कितने दिनों की होती है? तो वो हमारी 120 दिन की होती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। साथ में बात करूँ मैं डब्ल्यूबीसी की, तो जो हमारे डब्ल्यूबीसी होते हैं उनका जो लाइफ स्पैन होता है वो 13 से 20 दिन तक होता है, 13 टू 20। बात करूँ प्लेटलेट्स की, तो जो हमारे प्लेटलेट्स होते हैं उनका जो लाइफ स्पैन होता है वो सिर्फ 3 से 5 दिन तक होता है। देन नए प्लेटलेट्स बनते हैं और 30 से 20 दिन बाद नए डब्ल्यूबीसी बनते हैं और 120 दिन का जो लाइफ स्पैन है वो हमारा आरबीसीज का होता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the drugs and cosmetic act chemist and druggist means premises for sale of drug which have. तो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अकॉर्डिंग जो हमारे ड्रग एंड केमिस्ट होता है उनका मतलब होता है कि उनके पास ड्रग को सेल करने का राइट है। तो वो किसको राइट ये दिया जा सकता है? तो ये क्वालिफाइड पर्सन को ये राइट दिया जा सकता है, बट ड्रग जो है वो कंपाउंड नहीं कर सकता। वो सिर्फ जो बने हुए ड्रग्स हैं, मार्केटेड ड्रग्स हैं, उनको वो सेल कर सकता है और वो एक क्वालिफाइड पर्सन होना चाहिए, लाइक चाहे वो डिप्लोमा इन pharmacy हो या हायर एजुकेशन बी फार्म वो हो सकता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the usual source of heparin is. तो हेपेरिन का यूजुअल सोर्स क्या है? तो हेपेरिन जो है वो हमें डोमेस्टिक मैमल्स के टिश्यू से मिल सकता है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो which vitamin is use occasionally as an antioxidant. तो इसमें से जो हमारा विटामिन ई है वो हमारा एज एन एंटीऑक्सीडेंट यूज़ हो जाता है। और अगर बात करूं विटामिन ई की, तो विटामिन ई को हम टोकोफेरोल्स भी कहते हैं, इसका अनदर नेम आता है टोकोफेरोल। देन बात करूं विटामिन बी वन की, तो विटामिन बी वन हमारा थायमिन हो जाता है। देन जो हमारा विटामिन के होता है, तो विटामिन के हमारे तीन ग्रुप में कैटेगराइज होते हैं। एक होता है vitamin K one, K two and K three. तो जो हमारा के वन होता है उसको हम बोलते हैं फाइलोक्विनोन। देन जो हमारा के टू होता है वो होता है मीनोक्विनोन फोर, एंड जो हमारा के थ्री होता है वो होता है मेनाडायोन। तो ये तो हो गया विटामिन के के रिगार्डिंग। अब जो हमारा विटामिन डी है, जो विटामिन डी है वो एक स्टीरोइडल हार्मोन है। स्टीरोइडल हार्मोन भी विटामिन डी को कंसीडर किया जाता है।
और जो इसकी एक्टिव फॉर्म होती है वो होती है कैल्सीट्रायोल, जिसका केमिकल नेम होता है one comma twenty five dihydroxy vitamin D three. Then next question है हमारा, blood group B person can receive blood from person of blood group. तो जो हमारा ब्लड ग्रुप बी है वो किस किस पर्सन से या किस किस ब्लड ग्रुप वाले पर्सन से ब्लड ले सकता है, रिसीव कर सकता है। तो या तो वो सिर्फ ओ वाले ब्लड ग्रुप, जिसका ब्लड ग्रुप ओ नेगेटिव या ओ पॉजिटिव है, उससे वो ब्लड ले सकता है, या फिर बी ब्लड ग्रुप वाले पर्सन से ही वो ब्लड ले सकता है, रिसीव कर सकता है। तो इसमें कुछ क्वेश्चंस आते हैं, जैसे यूनिवर्सल डोनर की बात करें तो यूनिवर्सल डोनर कौन सा ब्लड ग्रुप होता है। तो जो हमारा ओ ब्लड ग्रुप है उसमें भी स्पेसिफिक ओ नेगेटिव जो ब्लड ग्रुप है उसे यूनिवर्सल डोनर कंसीडर किया जाता है। एंड अगर मैं बात करूँ यूनिवर्सल एक्सेप्टर की, यू ए लिख देता हूँ इसको, तो यूनिवर्सल एक्सेप्टर हमारा ए बी पॉजिटिव होता है कि A B positive blood group वाले जो भी पर्सन है वो किसी भी ब्लड ग्रुप वाले पर्सन से ब्लड रिसीव कर सकते हैं, चाहे वो ओ पॉजिटिव हो, ओ नेगेटिव हो, ए बी, ए बी, तो जो भी ब्लड ग्रुप हैं उन सभी से ही रिसीव कर सकते हैं। एंड ओ नेगेटिव वाले सभी को ब्लड डोनेट कर सकते हैं। Then next question पे आते हैं फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, dosage of drugs is determined by the following except. तो हम ड्रग की डोजेज जो है उसको किसके हेल्प से डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं। तो इसमें हम लिपिड सोल्यूबिलिटी की हेल्प से ड्रग की डोजेज को डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं। बाकी हम volume of distribution, half life and excretion of drug, इन तीनों ही पैरामीटर से हम ड्रग की डोजेज को डिटरमाइन कर सकते हैं। Then next question हमारा आता है, under the drugs and cosmetic act schedule F F contains the list of following. तो जो हमारा शेड्यूल एफ एफ है उसमें कौन कौन, मतलब उसमें क्या कहा गया है, तो उसमें हमें स्टैंडर्ड्स बताए गए हैं फॉर ऑप्थेल्मिक प्रेपरेशन के लिए, ठीक है। Then अगर हम फर्स्ट ऑप्शन की बात करें, that is the drugs which can be marked under generic names only, तो ये स्टेटमेंट हमें शेड्यूल डब्ल्यू में दी गई है, ठीक है। शेड्यूल डब्ल्यू में हमें बताया गया है कि कौन-कौन से ड्रग्स हैं जिनको हम जेनरिक नेम्स के अंडर ही मार्केट कर सकते हैं। Then next आता है हमारा drugs which are habit forming. Habit forming में बहुत सारे ड्रग्स आ जाते हैं, जैसे नारकोटिक या साइकोट्रॉपिक, जिनकी हमें आदत लग जाती है, ठीक है, तो वो हमारे शेड्यूल एक्स में आ जाते हैं।
ड्रग्स जो कि हैबिट फॉर्मिंग होते हैं। देन बात करूँ ऑप्शन डी की, तो drugs which are exempt from certain provisions applicable to manufacturing. तो ये रूल हमें के में, शेड्यूल के में बताया गया है कि ड्रग्स जो कि एग्जेम्प्ट होते हैं सर्टेन प्रोविजन से जो कि मैन्युफैक्चरिंग के लिए एप्लीकेबल हैं, तो वो वाली डिटेल्स हमें शेड्यूल के में दी गई हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फिर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, infected blood products may produce serum hepatitis due to the presence of. तो जो हमारे इन्फेक्टेड ब्लड प्रोडक्ट्स हैं वो सीरम हेपेटाइटिस प्रोड्यूस कर सकते हैं किसकी प्रेजेंस की वजह से? तो हेपेटाइटिस बी वायरस की प्रेजेंस की वजह से वो सीरम हेपेटाइटिस को प्रोड्यूस कर सकते हैं। जो हमारा हेपेटाइटिस बी वायरस है वो एक लीवर इन्फेक्शन है, और मैं कहूँ तो वो एक सीरियस लीवर इन्फेक्शन है जिसमें हमें इमीडिएटली केयर रिक्वायर्ड रहती है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाता है, insulin is usually classified as. तो इंसुलिन को हार्मोन की कैटेगरी में क्लासीफाई किया जाता है। हालांकि इंसुलिन जो है वो डिफरेंट अमाइनो एसिड से बना होता है और डिफरेंट अमाइनो एसिड्स को कंबाइन किया जाए तो वो एक प्रोटीन की फॉर्मेशन करते हैं, लेकिन insulin as a hormone classify किया जाता है क्योंकि इसके हार्मोनल फंक्शंस रहते हैं। बात करूं इंसुलिन की, इंसुलिन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो इंसुलिन जो है उसमें हमारे पास दो चेन्स आती हैं, chain A and chain B. तो जो हमारी चेन ए है, चेन ए में टोटल 21 अमाइनो एसिड रहते हैं एंड चेन बी में 30 अमाइनो एसिड रहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि इंसुलिन में कितनी चेन्स होती हैं, या फिर ऐसे पूछा जा सकता है कि इंसुलिन की जो दो चेन्स हैं, chain A and chain B, वो दोनों एक दूसरे के साथ कैसे कनेक्टेड हैं। तो वो जो ए एंड बी चेन है वो एक दूसरे के साथ एक डाइसल्फाइड बॉन्ड के साथ कनेक्टेड रहती हैं। तो ये तो हो गया हमारा इंसुलिन के बारे में। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है रोटोसोर्ट इज यूज्ड फॉर। तो रोटोसोर्ट किसके लिए यूज़ होता है? तो रोटोसोर्ट हमारा फिल्ड कैप्सूल को सॉर्ट करने के लिए, उनकी सॉर्टिंग के लिए यूज़ हुआ कर किया जाता है। सॉर्टिंग का मतलब होता है कि जो भी जब कैप्सूल फिलिंग की जाती है तो कैप्सूल फिल होने के बाद कुछ ऐसे कैप्सूल्स रह जाते हैं जिनमें फिलिंग ना नहीं हुई हो, या वो रप्चर हो गए हों, या उनमें प्रॉपर तरीके से फिलिंग ना हुई हो, या इनकम्प्लीट फिलिंग हुई हो, तो उन सारे कैप्सूल्स को, एम्प्टी कैप्सूल्स को सेपरेट करना और जो फाइनल बैच जाएगा वहाँ से रिमूव करना, वो हमारा रोटोसोर्ट का काम होता है।
The next question है हमारा कि pregnant women usually become deficient in, तो जो हमारी प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं उनमें कौन सी चीज़ की कमी आ जाती है? तो उनमें कैल्शियम एंड आयरन की कमी आ जाती है। तो आपने देखा होगा कि हॉस्पिटल्स में जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं, प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, उनको कैल्शियम एंड आयरन रिकमेंड किया जाता है इनिशियल डेज़ में, ताकि उनकी जो कैल्शियम एंड आयरन की डेफिसिट हुआ है, उनको कमी है, वो उन टैबलेट्स, कैल्शियम एंड आयरन की टैबलेट्स से वो डेफिशिएंसी जो है वो दूर की जा सके। Then next question पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा oral contraceptives exert their effect primarily. तो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव अपना काम कैसे करते हैं? तो जो हमारे ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स होते हैं वो बर्थ कंट्रोल पिल्स भी उन्हें कहा जाता है कि बर्थ को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, उसके लिए जो पिल्स दी जाती हैं उनको ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव कहा जाता है। अब ये काम कैसे करते हैं? तो ये जो ओवुलेशन का काम है उसको सुप्रेस करके ये अपना एक्शन शो करते हैं। Then next question है the major contributor to the blood supply of liver is. तो लीवर को ब्लड सप्लाई करने का जो मेजर कंट्रीब्यूटर है वो कौन सा है? तो वो जो हमारी हार्ट की पोर्टल वेन है वो मेजरली सप्लाई करती है लीवर को ब्लड की। Then next question पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा insulin injection comes under schedule dash of drugs and cosmetic act. तो जो हमारे इंसुलिन इंजेक्शन है वो किस शेड्यूल के अंडर आते हैं? तो ये हमारे शेड्यूल जी में आते हैं। तो हमारा जो शेड्यूल जी है वो क्या कहता है, उसमें हमें वो सारे सब्सटेंसेस की लिस्ट दी गई है, लिस्ट ऑफ सब्सटेंसेस जो कि हमें रिक्वायर्ड हैं to be use under medical supervision, और उनको लेबल भी उसी तरीके से किया जाता है कि बहुत सारे ड्रग्स आ जाते हैं जिनको मेडिकल सुपरविजन के अंडर ही दिया जाता है। तो उसमें इंसुलिन भी एक ड्रग है। Then बात करूँ शेड्यूल एस की, तो शेड्यूल एस में हमें कॉस्मेटिक्स के स्टैंडर्ड्स के बारे में डिटेल दी हुई है, standards for cosmetic. Then schedule P की बात करूँ तो शेड्यूल पी में हमें ड्रग के लाइफ पीरियड के बारे में दिया हुआ है, life period of drugs. Schedule P में ही उसकी एक सब कैटेगरी आती है या उसको अलग भी बोला जाता है। शेड्यूल पी में तो आ जाता है हमारा life period of drugs and schedule P one होता है, पी वन, तो उसमें हमारा ड्रग्स का पैक साइज दिया जाता है, pack size of drugs.
देन बात करूँ शेड्यूल ए की, तो शेड्यूल ए में हमें परफॉर्मास दिए जाते हैं for the application, different type की एप्लीकेशन, चाहे वो लाइसेंस हो, इशू या रिन्यू करना हो लाइसेंस को, ठीक है, या फिर मेमोरेंडम सेंड करना हो एक्ट के अंडर, तो वो सारे एप्लीकेशंस के परफॉर्मा हमें शेड्यूल ए में दिए जाते हैं। ठीक है, तो ये हो गए हमारे डिफरेंट शेड्यूल के बारे में भी यहाँ पे हमने डिस्कस कर लिया। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the apex of heart is formed by, तो जो हार्ट की एपेक्स है वो किससे फॉर्म होती है, तो वो हमारी लेफ्ट वेंट्रिकल से फॉर्म होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है बेंजोइल पेरोक्साइड इज, तो जो हमारा बेंजोइल पेरोक्साइड है वो एक केराटोलाइटिक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, separation of tablet into in two or more distinct layers is, तो अगर टैबलेट सेपरेट हो जाए दो या दो से ज़्यादा लेयर्स में तो उसे का, क्या कहा जाता है, तो वो हमारा आता है लेमिनेशन में। ठीक है, उसे कहते हैं लेमिनेशन। जो हमारी कैपिंग होती है, कैपिंग एंड लेमिनेशन साथ में टर्म यूज़ की जाती है, लेकिन दोनों में डिफरेंस होता है। तो जो कैपिंग है, कैपिंग हम तब कहते हैं कि जब हमारा जो टैबलेट है उसका अपर एंड लोअर सेगमेंट जो है वो हॉरिजॉन्टली सेपरेट हो जाए, आइदर वो या कम्प्लीटली, तो वो हमारा आ जाता है कैपिंग में। देन मोटलिंग, मोटलिंग होता है unequal distribution of colour on tablet. तो ये अगर टैबलेट पे कलर की डिस्ट्रीब्यूशन अनइक्वल तरीके से है तो वो हमारा आ जाता है मोटलिंग। देन एयर एंट्रैपमेंट में इतना कुछ नहीं है, जो भी एयर अगर हमारे ग्रेन्यूल्स के बीच में रह जाए तो वो एयर एंट्रैपमेंट हो जाता है, बाकी इसका कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। जो मेन है कैपिंग, मोटलिंग एंड अदर जो भी टैबलेट के डिफेक्ट्स हैं या कोटिंग के डिफेक्ट्स, डिफेक्ट्स हैं वो ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट रहते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है मिथाइल अल्कोहल ड्रिंकिंग बिकॉज, तो जो मिथाइल अल्कोहल है नहीं किया जाता, ठीक है, क्यों अनसूटेबल है वो? वो इसलिए अनसूटेबल है क्योंकि वो फॉर्मल्डिहाइड प्रोड्यूस करता है जो कि हमारी ऑप्टिक नर्व को डैमेज कर सकता है, तो इसलिए ये बहुत ही हार्मफुल रहता है, इसको ड्रिंक नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है the organism causing urinary tract infection, तो कौन सा ऑर्गेनिज्म यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जिसको यूटीआई भी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, तो वो कॉज करता है। तो जो हमारा इकोलाई एंड प्रोटियस वल्गैरिस है वो यूटीआई इन्फेक्शंस कॉज करते हैं। देन बात करूँ सीडोमोनास एरोजिनोसा की, तो सीडोमोनास एरोजिनोसा एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है जो कि सिस्टिक फाइब्रोसिस या न्यूमोनिया जैसी डिजीज़ कॉज कर सकता है और मेनली ये बायोफिल्म्स की फॉर्मेशन करते हैं सीडोमोनास एरोजिनोसा। देन नेक्स्ट आता है हमारा स्टेफाइलोकोकस पायरोजेंस। तो जो हमारे स्टेफाइलोकोकस पायरोजेंस हैं ये हमारे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरियाज होते हैं और ये स्कारलेट फीवर एंड निमोनिया जैसी डिजीजेज कॉज कर सकते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा number of spinal nerves in human is. तो ह्यूमन में नंबर ऑफ स्पाइनल नर्व्स कितनी होती हैं? तो ये थर्टी वन नंबर में रहती हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा therapeutic index of drug is an indicator of its. तो जो ड्रग का थेराप्यूटिक इंडेक्स है वो हमें क्या चीज़ बताता है? तो वो हमें सेफ्टी के बारे में बताता है। ठीक है, तो इसमें अगर मैं पोटेंसी की बात करूं कि पोटेंसी क्या होती है, तो पोटेंसी ड्रग की वो कंसंट्रेशन होती है या वो अमाउंट होता है ड्रग का जो कि इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करने के लिए रिक्वायर्ड रहता है। लाइक like अगर मैं बात करूं पैरासीटामोल की, तो पैरासीटामोल 500 mg use होती है या 650 mg भी यूज़ होती है। तो जो जिस कंसंट्रेशन पे पैरासीटामोल अपना इफ़ेक्ट शो करेगी वो कंसंट्रेशन अमाउंट उसकी पोटेंसी को डिनोट करेगा। देन बात करूं टॉक्सिसिटी की, टॉक्सिसिटी हम उस कंडीशन को कहेंगे जब हमारा ड्रग जो है वो टॉक्सिक इन नेचर हो जाएगा। ठीक है, एक कंसंट्रेशन आई जब वो अपना थेराप्यूटिक इंडेक्स या थेराप्यूटिक इफेक्ट शो कर रहा है, फिर अगर उसकी हमने कंसंट्रेशन और बढ़ाते गए बढ़ाते गए तो एक ऐसी कंसंट्रेशन आ जाएगी जब वो ड्रग हमारा कुछ मेजर साइड इफेक्ट शो करने लग पड़ेगा। ठीक है, टॉक्सिसिटी कॉज कर देगा बॉडी में, तो उस कंसंट्रेशन को या उस स्टेट को हम बोलें बोलते हैं टॉक्सिसिटी या टॉक्सिक स्टेट। देन हमारा आता है एफिकेसी। एफिकेसी हम उस चीज़ को बोलेंगे हम रिस्पॉन्स अचीव कर सकते, मीन्स हमने कोई ड्रग दी, उसकी कंसंट्रेशन एक लिमिट तक बढ़ाते गए बढ़ाते गए, एक टाइम आएगा जब वो अपना इफेक्ट मैक्सिमम देगा और उसमें टॉक्सिसिटी लेवल इतना हाई नहीं रहेगा। तो वो जब मैक्सिमम रिस्पॉन्स हम अचीव कर सकते हैं किसी एक पर्टिकुलर ड्रग के साथ, तो उसको हम कंसीडर करते हैं एफिकेसी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which enzyme is secreted in the mouth. तो माउथ में हमारा अमाइलेज एंजाइम जो है वो सिक्रीट होता है। देन बात करूँ पेप्सिन की, तो पेप्सिन जो है वो हमारा स्टमक में सिक्रीट होता है, स्टमक में। देन अगर बात करूँ मैं ट्रिप्सिन की, तो ट्रिप्सिन जो है हमारा वो पेनक्रियाज में भी सिक्रीट होता है इनिशियली, एंड मेनली ये स्मॉल इंटेस्टाइन में सिक्रीट होता है। देन बात करूँ लाइपेज की, तो लाइपेज जो है वो मेनली पेनक्रियाज में सिक्रीट होता है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा in man cardiac cycle duration is. तो मैन में जो कार्डियक साइकिल ड्यूरेशन होती है वो 0.8 सेकेंड्स रहती है। अब बात करूँ कार्डियक साइकिल होती क्या है, तो जो भी हमारे प्रेशर मतलब बॉडी में जो प्रेशर होता है हार्ट के अंदर, हार्ट के अंदर जो भी प्रेशर की डिफरेंट डिफरेंट सीरीज़ चलती हैं, उन सीरीज़ में जो भी चेंजेस आते हैं वो प्रेशर चेंजेस हमारे कार्डियक साइकिल में कंसीडर किए जाते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फिर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है the principal site of glucose production in the human body is the. तो जो प्रिंसिपल साइट है ग्लूकोज ह्यूमन बॉडी में वो रहती है हमारी लीवर। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है vitamin K is necessary for. तो विटामिन के किस चीज़ के लिए नेसेसरी रहता है, तो विटामिन के हमारा प्रोथ्रोम्बिन की फॉर्मेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट विटामिन है। देन बात करूँ रिकेट्स के लिए, रिकेट्स की प्रिवेंशन के लिए हम विटामिन डी का यूज़ किया जाता है। Then prevention of pernicious anaemia, pernicious anaemia की प्रिवेंशन के लिए हमारा विटामिन बी ट्वेल्व यूज़ किया जाता है। And formation of DNA, DNA की फॉर्मेशन के लिए हमारा फॉलिक एसिड जो है वो यूज़ किया जाता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा absorption of drug is affected by. तो ड्रग की अब्जॉर्प्शन किस किस से अफेक्ट होती है, तो ये हमारी solubility, vascularity and route of, इन तीनों, ये तीनों ही फैक्टर्स जो हैं वो हमारे ड्रग की एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करते हैं। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है repacking of drug means, drug की रीपैकिंग से क्या मतलब है? तो ड्रग की रीपैकिंग का मीन होता है कि breaking up of any drug from a bulk container into small packs and labelling them for sale.
ठीक है, ड्रग की जो ब्रेकिंग है, ड्रग को ब्रेक करना है एक बल्क कंटेनर से और उसको स्मॉल पैक पैक्स में ट्रांसफ़र करना है, उनको सेल के लिए लेवल करना है, वो हमारी रीपैकिंग हो जाती है। Then next question है हमारा एप्रोटिक सॉल्वेंट्स हैव. तो एप्रोटिक सॉल्वेंट्स में क्या प्रॉपर्टी होती है? तो ये हमारे बेसिक इन नेचर होते हैं, बेसिक प्रॉपर्टीज होती हैं हमारी एप्रोटिक सॉल्वेंट्स में। अब एप्रोटिक सॉल्वेंट्स के एग्जांपल्स की बात करूं तो एप्रोटिक सॉल्वेंट में हमारा बेंजीन आ जाता है, टेट्राक्लोरोइथाइलीन एंड कार्बन डाइसल्फाइड। ये मैंने शॉर्ट फॉर्म ऐसे ही लिख दी है, वैसे इसका पूरा पूरा नाम जैसे टी सी ई लिखा है मैंने तो वो टेट्राक्लोरोइथाइलीन एंड सी डी लिखा है तो वो कार्बन। Then next question पे चलते हैं। तो वाइल इज प्रोड्यूस्ड इन, तो वाइल किस में प्रोड्यूस होता है? तो वाइल हमारा लीवर प्रोड्यूस करता है वाइल को। जो हमारा गॉल ब्लैडर है वो वाइल को स्टोर करता है, ठीक है, वाइल को स्टोर करता है एंड रिलीज करता है, ठीक है। स्टोरेज एंड रिलीजिंग का काम हमारा गॉल ब्लैडर का होता है। Then जो हमारा स्प्लिन है वो डब्ल्यू बी सी एंड एंटीबॉडीज़ की फॉर्मेशन करता है, डब्ल्यू बी सी और एंटीबॉडीज़ को बनाता है जो कि हमारे डिफेंस मैकेनिज्म होते हैं। देन बात करूं पेनक्रियाज की, तो पेनक्रियाज जो है हमारा वो हमारा इंसुलिन एंड ग्लूकागोन इनकी फॉर्मेशन करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन्स हैं ब्लड ग्लूकोज लेवल्स को मेंटेन करने के लिए, मैनेज करने के लिए। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है arrange the following in a meaningful sequence में हमें इन सभी को अरेंज करना है। तो इसमें जो हमारे डिफरेंट ऑप्शंस हैं, consultation, illness, doctor, treatment, recovery. तो इसमें एक सीक्वेंस में हमें लाना है। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे इलनेस, कि सबसे पहले किसी को बीमारी हुई, जब वो बीमार हुआ तो वो डॉक्टर के पास गया, ठीक है, बीमार हुआ वो डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने उसे कंसल्ट किया, ठीक है, उसे बताया कि उसे ये वाली बीमारी है, उसे क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या नहीं करना चाहिए। कंसल्टेशन के बाद डॉक्टर ने उनको ट्रीटमेंट भी दे दी कि तुम्हें ये ये बीमारी है, तुम्हें ऐसे ऐसे इसको ट्रीट करना है, ये मेडिसिन देता हूँ, ये इस इस टाइम पे खाओ। देन ट्रीटमेंट के बाद जो हमारा पेशेंट होगा वो रिकवरी स्टेज में जाएगा, उस ट्रीटमेंट के बाद वो रिकवर होने शुरू हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी कि illness, then doctor, then consultation, then treatment and then recovery.
द नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, chloroform is not generally recommended as general anaesthetic agent due to. तो क्लोरोफॉर्म को जनरली, अ, जनरल एनेस्थेटिक एजेंट में रिकमेंड नहीं किया जाता है, क्यों? तो उसका मेन रीज़न है क्योंकि ये हिपेटोटॉक्सिसिटी एंड कार्डियोटॉक्सिसिटी इसकी प्रॉपर्टीज़ रहती हैं, प्रॉपर्टीज़ नहीं बोलूँगा, इसके इफ़ेक्ट्स रहते हैं, जिसकी वजह से इसको जनरल एनेस्थेटिक एजेंट के तौर पे इसे रिकमेंड नहीं किया जाता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the most common hospital acquired infections are. Hospital acquired जिनको नोजोकोमियल भी इन्फेक्शंस भी बोला जाता है, तो जो हमारी यूटीआई हैं, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस, वो सारी हमारी हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शंस रहती हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, व्हाट इज़ प्रो ड्रग। तो प्रो ड्रग एक ऐसा ड्रग होता है जो कि वैसे तो वो इनएक्टिव फॉर्म में होता है, लेकिन जब वो हमारी बॉडी में जाता है तो कुछ मेटाबॉलिक चेंजेस की वजह से या कुछ एंजाइम की वजह से वो एक एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो ऑप्शन सी है that is it is an inactive drug which gets activated in the body, तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify the drug which is inactive as such what metabolically converted into active drug molecule. ठीक है, तो इसमें हमने इनएक्टिव ड्रग को आइडेंटिफाई करना है। इनएक्टिव ड्रग मीन्स वो एक प्रो ड्रग है जो कि मेटाबॉलिकली एक्टिव ड्रग में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो हमारा एजोथायोप्रिन है वो हमारा इनएक्टिव यानी कि एक प्रो ड्रग है जो कि मेटाबॉलिकली कन्वर्ट होता है एक्टिव मॉलिक्यूल में। तो जो इसके एक्टिव मॉलिक्यूल्स हैं वो आ जाते हैं six mercaptopurine six M P and six thioinosinic acid, T I A लिख देते हैं इसको, ठीक है, six thio inosinic acid and six mercaptopurine, ये एजोथायोप्रिन के एक्टिव प्रोडक्ट्स हैं। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, the right kidney is related to which of these structures. तो जो हमारी राइट किडनी है वो लीवर वाली साइड पे होती है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Dick test is related to. Dick test किस, अ, डिजीज़ की कंफर्मेशन के लिए किया जाता है? तो डिक टेस्ट जो है वो स्कारलेट फीवर की आइडेंटिफिकेशन के लिए, इसको डायग्नोस करने के लिए यूज़ किया जाता है।
देन बात करूँ डिप्थेरिया की, तो डिप्थेरिया को आइडेंटिफाई करने के लिए एक शिक टेस्ट होता है एंड एक एलेक टेस्ट होता है। तो ये दो टेस्ट जो हैं वो डिप्थेरिया को आइडेंटिफाई करने के लिए या डायग्नोस करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। देन बात करूँ येलो फीवर, तो येलो फीवर के लिए एलिसा एक इंपॉर्टेंट टेस्ट है जो कि येलो फीवर की डायग्नोसिस के लिए, आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। देन लेप्रोसी की बात करूँ तो लेप्रोसी में लेप्रामोइन टेस्ट, लेप्रामोइन टेस्ट किया जाता है, तो ये लेप्रोसी की आइडेंटिफिकेशन के लिए टेस्ट रहता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एस्पिरिन इज यूजफुल एज। तो एस्पिरिन जो है वो डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस में यूज़ किया जाता है, उसके डिफरेंट डिफरेंट यूजेज हैं। तो ये एज एन एनाल्जेसिक भी यूज़ होता है, एंटीपायरेटिक भी यूज़ होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी भी यूज़ होता है, यूरिकोसुरिक एसिड भी है ये एक, एंड प्लेटलेट एग्रीगेशन इनहिबिटर। तो इसके डिफरेंट डिफरेंट यूजेज हैं हमारे एस्पिरिन के। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, the presence of mitochondria in living cells can be determined by the use of. Cells में माइटोकॉन्ड्रिया की प्रेजेंस को हम किसके यूज़ के हेल्प से डिटरमाइन कर सकते हैं? तो जो हमारा जेनस ग्रीन है, जो कि एक बेसिक डाई है, बेसिक डाई, और हम बोल सकते हैं एक स्टेन है जिसकी हेल्प से हम लिविंग सेल्स में माइटोकॉन्ड्रिया की प्रेजेंस को चेक कर सकते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, which of the following bones contain the most abundant red bone marrow in an adult human. तो इनमें से कौन सी बोन में सबसे ज़्यादा अमाउंट रेड बोन मैरो, ठीक है, रेड बोन मैरो का सबसे ज़्यादा अमाउंट रहता है, तो वो हमारा फीमर का रहता है, जो कि हमारी बॉडी की सबसे बड़ी बोन है, जो कि थाई बोन भी जिसे कहते हैं। थाई में जो बोन प्रेजेंट होती है फीमर, वो बोन होती है। देन बात करूँ स्टर्नम की, तो स्टर्नम हमारी टी शेप की, टी शेप की एक बर्ड, जो कि अगर हम हमारी चेस्ट का एकदम सेंट्रल पार्ट है तो वहाँ पे ये स्टर्नम जो है वो प्रेजेंट रहती है। देन बात करूँ ह्यूमरस, तो ह्यूमरस जो है वो हमारी शोल्डर से लेके एल्बो तक की एक बोन है, जो कि हमारी सबसे बड़ी बोन है अपर बॉडी की, ठीक है, लार्जेस्ट ऑफ अपर बॉडी है ये। देन बात करूँ पटेला की, तो पटेला हमारी नी की एक बोन है, जो नी पे आप देखेंगे सबसे ऊपर वाली साइड पे राउंड राउंड जो बोन रहती है वो हमारी पटेला होती है।
Then next question है हमारा, typhoid vaccine IP is a sterile suspension और फ्रीज ड्राइड प्रोडक्ट प्रिपेयर्ड फ्रॉम। तो ये हमारा सेल्मोनेला टाइफी से प्रिपेयर होती है हमारी typhoid vaccine IP. Then last question है इस वीडियो का, rancidity of fat is due to. तो फैट की रेंसिडिटी किसकी वजह से होती है? तो ऑक्सीडेशन की वजह से रेंसिडिटी होती है। तो रेंसिडिटी होती क्या है? तो जैसे कि अगर हम बात करें किसी एक चीज़ की, कोई भी ऐसा लाइक हम पिकल की बात करें या फिर मैं एग्जांपल लूँ चिप्स का, तो अगर हम उसके पैकेट को या अचार को ओपन एरिया में, ओपन एटमॉस्फेयर में एक्सपोज करेंगे, ओपन एटमॉस्फेयर में रख देंगे, तो कुछ टाइम के बाद जो वो अचार है या वो लेज़ हैं तो वो उनके टेस्ट और स्मेल में चेंज आ जाएगा, जो कि ऑक्सीडेशन की वजह से रहेगा। तो यही जो प्रोसेस है, इसी प्रोसेस को हम रेंसिडिटी कहते हैं। तो रेंसिडिटी फैट की ऑक्सीडेशन की वजह से होती है। So that's all for today's video. मिलते हैं अगली वीडियो में, जिसमें मैं और इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर आपके लिए MCQ questions लेके आऊँगा। सो तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।